Hello my dear students, welcome again. We will continue our lesson 19, standard 4th, chapter 19, Abdul in the garden. This is part 2. So open the book and see the page number 162. तो ये आपका पेज नंबर 162 है। तो इस पेज को हम भी अभी साथ में आप भी ओपन कर लीजिए। हमने इसके पहले वाला पार्ट वन में हमने बहुत सारी ट्री की रूट्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो अभी यहाँ से स्टार्ट करेंगे पार्ट टू में। There was a tree growing close to a lamp post. The tree was so full of leaves that the lights of the bulbs was blocked. People feel that the branches of the tree needed to be trimmed before they do this. Uh, they need to take the writing permission from the government office. तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि सड़क पेड़ काटने के खिलाफ कानून है। ओके, आपको पता है पेड़ काटने के खिलाफ कानून है। तो सड़क पर बिजली के खंभे के पास एक इतना लंबा घना पेड़ था कि बल्ब की रोशनी भी नहीं आ रही थी, इसलिए लोगों को उसकी छांटनी करने की ज़रूरत पड़ी। ऐसा करने के लिए लोगों को इलाके के सरकारी दफ्तर से लिखित मंजूरी लेनी पड़ी। ओके, तो आप ये पिक्चर देखिए, ये वाली पिक्चर कैसे बच्चे सब खेल रहे हैं। और यहाँ पे देखते हैं क्या बताना चाहते हैं। तो यहाँ पे है, have you seen any tree which has roots growing from its. तो यहाँ पे क्या तुमने कभी कोई ऐसा पेड़ देखा है जिसकी जड़ें टहनियों से लटकती हो? क्या आपने कभी ये वाली पेड़ देखी है जो पिक्चर में भी हमने देखा? ये वाली पेड़ शायद आपने देखा होगा, ये इजली सब जगह दिख जाता है। ओके, तो यहाँ पे देखेंगे, get together with the three and four of your friends from the list of the things giving decide who will bring which things. तो यहाँ पे है क्लास में तीन या चार बच्चों के ग्रुप में बढ़ जाओ, इन चीज़ों को इकट्ठा करना है ओके आपको, ठीक है। तो यहाँ पर है एक ट्रांसपेरेंट ग्लास टम्बलर और बोतल with a wide mouth, rubber band और thread, some seeds of moong wheat. अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि कांच का गिलास या चौड़े मुंह वाली बोतल, रुई, रबर बैंड या धागा, कुछ दाने साबुत मूंग की, गेहूं, बाजरा और सरसों, चना या फिर राजमा। ओके, यहाँ पे हम नेक्स्ट पेज टर्न करेंगे।
अब यहाँ पे नेक्स्ट पेज में देखिए, यहाँ पे कुछ एक्टिविटी है जो आपको करनी है। मस्टर्ड, चना और rajma, red beans and of cotton wool. अब यहाँ पे आप देख रहे हैं each groups will work with only one kinds of seed. Soak a few seeds five six overnight in the bowl full of water. Take the word of the cotton wool and put in the put in on the mouth of the trouble. Tie its tiger to the mouth with rubber band or thread. Remove soaked seeds from uh, water and place them on the cotton wool. You will have to take care that the cotton wool does not dry. Observe the change that takes place for the next 10 to 12 days. Did you observe the uh, come out of the seeds? Draw the picture of the seeds. Look at the fourth and 18 days. अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है आपको कि आपको एक एक्टिविटी करनी है। हर ग्रुप में अलग-अलग प्रकार के बीज आपको लेने हैं। एक ही तरह के पाँच से छः बीजों को आपको क्या करना है, एक बॉल में पानी में रात भर आपको भिगो देना है। ओके, फिर एक कांच का आपको ग्लास लेना है, फिर उससे चौड़े मुंह वाले बोतल लेना है आपको। इसके मुंह पर रुई की एक तह गीली करके आपको रखना है। इसे रबर बैंड से या फिर धागे से बांध दीजिए। भीगी हुई इन बीजों को आपको क्या करना है, गीली रुई पे रखना है। फिर ध्यान रहे कि रुई गीली ना रहे। इसे 10-12 दिन तक रोज़ देखना है आपको, क्या बीजों में से कुछ निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। पौधा चौथे और आठवें दिन कैसा दिखता है उसका आपको एक पिक्चर बनाना है। ओके, तो आप यहाँ बॉक्स देख रहे हैं, इसमें आपको फोर डेज़ का, फोर डेज़ का एंड एट डेज़ का आपको यहाँ पे बॉक्स में पिक्चर बनाना। आप ये एक्टिविटी करके देखिए, फिर करने के बाद आपको यहाँ पे पिक्चर बनानी है। ओके, अब राइट इन योर नोटबुक। अब यहाँ पे देखेंगे what difference did you observe in the seeds after soaking compare with dry seed and dried. अब यहाँ पर है इन प्रश्नों के आपको आंसर अपने नोटबुक में लिखना है। सूखे और भिगोए हुए जो बीजों में क्या आपको अंतर दिखे। Okay, what do you think would happen if the cotton wool had been left left dry. अगर रुई सूख रह जाती तो क्या होता, अगर रुई जो है सूखी रह जाती तो क्या होता, वो आपको बताना है। फिर यह है यहाँ पे in which direction did the roots grow and the stem, जड़ किस तरह की उगी, तना किस तरफ उगा। ओके, फिर यहाँ पे है how big did the plant grow in the cotton wool, ये पौधे रुई में कितने बड़े हो गए। ओके, फिर यहाँ पे है did small plants come out from all the seeds, क्या सभी बीजों में से पौधे निकले, जड़ों का रंग क्या है, क्या तुम्हें जड़ों पर बाल दिखाई दे रहे हैं, वो आपको बताना। ओके, यहाँ पे नेक्स्ट पेज टर्न करेंगे। अब देखिए यहाँ पेज में भी कुछ क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है, try and the pull out one little plant from the cotton wool where you unable to pull it out why. अब यहाँ पर है इन पौधों को रुई से अलग करने की कोशिश कीजिए, क्या अलग कर पाए और क्यों। ओके, फिर did you see how the roots grip the cotton wool, do you think that the roots hold the soil in the same ways, also look at the plants grow by your friends. अब एक आपने देखा कि जड़ों में रुई को जकड़ा हुआ था, क्या तुम, तुम क्या सोचते हो, क्या इसी तरह से जड़ें मिट्टी की जड़ के रहती है? ओके, तो आपको अपने दोस्तों के उगाए हुए पौधों को भी देखना है। अब नेक्स्ट देखेंगे डू you know. यहाँ पे desert oak is a tree that is a found in Australia. It's grow almost as tall as your classroom wall. It has very few leaves. Guess how deep its root go down. Imagine the length of the about 30 such tree laid down in a line end to end, one after another. That is how long the roots of this tree can be. These roots go deep into the ground till they reach water. This water is storing in the tree trunk. Local people knew about this when there was no water in the desert. The local people used to put a thin pipes into the trunk of the tree to drink this water. अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया में एक पेड़ पाया जाता है जिसका नाम है रेगिस्तानी ओक। इसकी ऊंचाई तुम्हारे क्लास की दीवार के लगभग होती होगी और इसकी जो पत्तियां हैं बहुत, बहुत ही कम। अंदाज लगाना है आपको कि इसकी जड़ ज़मीन में कितनी गहरी जाती होगी। सोचना है यदि ऐसे तीस पेड़ ज़मीन पर लाइन से लेटा दिए जाए तो उस लंबाई तक के ज़मीन में गहरी जाती है। इस पेड़ की जड़ें जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाए या पानी पेड़ के तने में जमा होता रहता है। ओके, उस इलाके में रहने वाले यह बात जानते थे। जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते थे। ओके, सो यहाँ पे है Arif and Rupali did the above activity. They saw the sending the grow. When asked what are the things that grow, they had very different ideas about things that grow. अब यहाँ पे है आरिफ और रूपाली में आपस में बहस छिड़ गई कि ये, ये चीज़ बढ़ती है। Okay, Arif made a list of the following leaves, Munna, puppy, nails, fish. अब यहाँ पे आरिफ पत्ते, मुन्ना कली, पिल्ला और नाखून गाड़ी। ओके, फिर नेक्स्ट पेज देखेंगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे है Rupali list hat, moon, tree, eye, hair, water lemon, mosquito, crow. अब रूपाली चाँद, पेड़ में बाल, तरबूज, मच्छर और कौवा। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर। सो यहाँ पे your list can include the names of things that are in a Afreen and Rupali list. अब यहाँ पे क्या तुम्हें क्या लगता है इनमें से कौन सी चीज़ बढ़ती है, तुम भी अपने एक लिस्ट में आपको बना के लिखना है। ओके, फिर यहाँ पे नेक्स्ट देखेंगे। यहाँ पे बताया जा रहा है कि think about yourself in water ways have you change over a periods of time, have you grow in any way, for example. अब यहाँ पे कुछ अपने बारे में आप सोचो, तुम किस किस तरह से पिछले कुछ वर्षों में बदलते हो, जैसे ओके, तो यहाँ पे है has you height, how much taller have you grown in the last one year. अब यहाँ पूछा जा रहा है क्या आपकी लंबाई बढ़ी है पिछले एक साल में, कितनी लंबाई बढ़ी है वो आपको बताना है। ओके, सेकंड है imagine that you had never cut your nails, draw a picture of your finger in the notebook to show how they would have looked. अब यहाँ पे है आपको सोचना है, और अगर आपने अपने नाखून कभी काटे ही ना होते तो वो कितने बड़े होते, तो आप अपने नोटबुक में आपको उसका एक पिक्चर बनाना है। ओके, फिर नेक्स्ट है imagine that you had, sorry ये वाला, what other parts of your body some people cut in regularly keeps growing. अब यहाँ पे है आपके शरीर में क्या ऐसी कोई चीज़ है जो बढ़ती रहती है, क्या उसे समय समय पे काटना पड़ता है। तभी यहाँ पे देखिए आपको बताना है कि आपके कोई शरीर में कोई ऐसी चीज़ है जिसको आपको काटनी पड़ती है, आप नहीं काटेंगे तो वो बढ़ती रहेगी, वो आपको बताना है। ओके, तो आपको जैसे पता होगा कि नेल और एक हमारे हेयर, ये क्या है हमारी, ये बढ़ती रहती है जिसे हमें काटनी पड़ती है। ओके, तो यहाँ पर हम पार्ट टू समाप्त करते हैं इस चैप्टर नाइनटीन का। अब हम नेक्स्ट डे इसकी बुक्स की जो भी क्वेश्चन आंसर है सोल्यूशन वीडियो में आपको मिलेंगे। ओके, तभी आपको क्वेश्चन आंसर करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट डे सोल्यूशन वीडियो के साथ पीडीएफ रहेगी तो उसको देखकर आप अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। Okay, so thank you and take care.